शाजापुर्जिले के ग्राम मदाना में एक अनूठा नजारा देखने को मिला जहाएक किसान ने अपने बैल की मौद पर न सिर्फ मुंडन कराया बल्कि भंडारे का आयोजन भी किया जिसमें न सिर्फ मदाना के बल्कि आसपास के लोगों ने बैल को श्रधांजली अर्पित कर महाप्रसादी का लाब भी उठाया शाजापुर्जिले के ग्राम मदाना के कृशक जगदीश सिसौदिया के हां राम और श्याम नाम के दो बैलों की जोड़ी थी दोनों बैल तीस सालों से किसान के साथ खेती कारे में मदद करते थे दोनों बैलों ने किसान का साथ बेटों की तरह दिया राम की मौत तीन साल पहले हो गई और श्याम की मौत बीती पूनिमा के दिन हुई श्याम की मौत होने के बाद किसान ने उसके सुलहवे के कारकरम का निने लिया और हिंदू रिती रिवास से पूरा कारकरम किया पहले अंतिम संसकार किया और ग्यारहवे दिन उज्जैन जाकर तरपन किया और अमावस्या पर नगर भूच का आयोजन किया कारकरम के दोरान बैल मालिक जगदीश सिसौदिया ने बैलों की स्मृति में 11,000 रुपए की राशी गाउं के चमतकारी मवडी देव वाले दरबार में निर्मान कारे के लिए दे दी और श्री महाकाली कामधेनु गोशाला में भी 5,000 रुपए की राशी दान की इनके हैं बैल थे पिछले 30 वर्सों से बैल की एक अच्छी खासी जोड़ी थी जो करीब 50-60 वी गा जमीन को उपजाओ करने के लिए वो दो बैली प्रयाप्त मतलब खेती का पुरा काम कर दिया करते थे थे तीस वर्सों तक लगा ताड इनके हैं वो बैल रहें लेकिन दोनों बैल बहुत संदर बैल थे इनके घर परिवार के सदस्ची की तरह इनोंने बैल को माना हैं और बैल का राम श्याम नाम रखा था पहले राम का निदन हो गया था अब बाद में एक बैल जो बचा था श्य दोई बैल था एक तीसाले साल मरगो एक और रियो थो बड़ो को मैने मतलब मने पूर्ती इच्छा करदी महरी इच्छा है अने भी पुनम गई पुनमा का दान द्यान होगा उनका मैने डोल भी संगारा डोल बाजा से लोल बैल मैने घर कान महानने चले कर लोग तार अत्या इस कारक्र में 4000 से अधिक लोगों ने खाना खाया आठ क्विंटल आटा और दो क्विंटल शकर के अलावा बेसन, तेल और अनिसामगरी का इस्तेमाल हुआ भुजन में नुक्ती, सेव, पुडी और कढ़ी बनाए गई साथी एक दिन पहले रात्री में खाटू श्याम की भ झाल